फिल्म इंडस्ट्री में लीड रोल से फेमस होने वाले बहुत से किरदार आपने देखे होंगे, लेकिन क्या आपने एक ऐसा किरदार देखा है जिसके फ्लॉप होने की वजह बनी उसके सक्सेसफुल होने की सीढ़ी? ये किस्सा है जिम्मी शेरगिल का, जो फ्लॉप हुए तो लोगों ने कहा अच्छा हुआ ये एक्टर मुख्य अभिनेता के तौर पर फ्लॉप हो गया, नहीं तो फिल्म इंडस्ट्री को एक अच्छा सपोर्टिंग कैरेक्टर नहीं मिल पाता। लीड रोल में उनका सिक्का ना चलने के बाद उन्हें सपोर्टिंग कैरेक्टर के रोल में अप्रोच किया जाने लगा और वे इसमें अपनी दमदार छाप छोड़ने में बिल्कुल कामयाब रहे। जिम्मी शेरगिल का जन्म एक पंजाबी फैमिली में हुआ। 3rd दिसंबर 1969 को गोरखपुर में उन्होंने जन्म लिया और जिमी का रियल नेम जसजीत सिंह गिल है। लखनऊ में स्कूलिंग करने के बाद उन्होंने सेंट फ्रांसिस कॉलेज में पढ़ाई की और उसके बाद पंजाब चले गए। इसके बाद जिमी ने पंजाब से ही आगे की पढ़ाई की और पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की। बाद में जिमी अपने कजिन के कहने पर एक्टिंग में अपनी किस्मत आजमाने के लिए मुंबई आ गए और रोशन तनेजा एक्टिंग क्लासेस को ज्वाइन कर लिया। 1970 के आसपास जिमी ने फिल्म की दुनिया में अपना पहला कदम रखा। उनकी पहली फिल्म मार्चेस थी, जिसके निर्देशक गुलजार थे। ये फिल्म पंजाब के आतंकवाद पर बेस्ड थी। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर ठीक-ठाक बिजनेस किया। इसके बाद उन्हें बड़े डायरेक्टर ने अप्रोच किया और उन्हें मल्टी स्टारर वाली फिल्म मोहब्बतें के लिए ब्रेक मिल गया और यही वो फिल्म थी जिससे जिम्मी शेरगिल को पहचान मिली। इसके बाद उन्होंने एक के बाद एक अच्छी अच्छी फिल्में की और फिल्मों की लिस्ट बना डाली। जिम्मी शेरगिल की पॉपुलर फिल्में वैसे तो बहुत सारी हैं, लेकिन कुछ फिल्में ऐसी थी जिन्होंने ऐसा काम किया कि जिसमें उन्होंने अपनी छाप छोड़ दी, जैसे कि मोहब्बतें, दिल है तुम्हारा, मेरे यार की शादी है, मुन्ना भाई एमबीबीएस और तमाम बहुत सारी फिल्में, जिसमें से उनकी आखिरी फिल्म जो थी वो बहुत ही शानदार रही। अब हिंदी फिल्मों में काम करने के बाद जिम्मी शेरगिल ने 2005 में पंजाबी फिल्मों में हाथ आजमाया। उन्होंने पंजाबी फिल्म यारा नाल बहारा से डेब्यू किया। इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर अच्छा रिस्पांस मिला। पंजाब इंडस्ट्री में उनकी ये फिल्म चलने के बाद उन्होंने कई सारी फिल्में की, जिसके बाद जिम्मी शेरगिल की गिनती पंजाबी इंडस्ट्री की टॉप एक्टर्स में से होने लगी। उनकी पंजाबी फिल्मों की अगर बात करें तो उन्होंने यारा नाल बहारा, मन्नत, तेरा मेरा की रिश्ता, मुंडे यूके दे, मेल करा दे रब्बा जैसी बहुत सारी फिल्मों में काम किया। जिम्मी शेरगिल सिख हैं, ये तो हम सभी जानते हैं। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर वे पगड़ी क्यों नहीं पहनते। अब इसके पीछे भी एक बहुत ही मशहूर किस्सा है। जब जिमी महज 18 साल के थे तो वो हॉस्टल में रहने चले गए और हॉस्टल में रहते वक्त उनके बहुत लंबे बाल थे, जिससे वो काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते थे।
इसके बाद उन्होंने अपने बाल कटवाने का फैसला लिया और उन्होंने बाल कटवा लिया। हालांकि इस डिसीजन से उनका पूरा परिवार उनसे बहुत दिनों तक खफा था और जिम्मी से कोई भी बात नहीं करता था। तकरीबन डेढ़ साल तक किसी ने जिम्मी से बात नहीं की। अब बात करते हैं जिम्मी शेरगिल की पर्सनल लाइफ की। तो वैसे तो जिम्मी के लाइफ में बहुत सारे लोग आते रहे, बहुत सारे लोग जाते रहे, लेकिन जिम्मी ने अपनी long time girlfriend Priyanka Puri से 2001 में शादी की, जिसके बाद उनको एक बेटा हुआ जिसका नाम वीर है। और अगर जिम्मी शेरगिल की कुल संपत्ति की अगर बात करें तो वो लगभग रिपोर्ट्स के मुताबिक 76.14 करोड़ रुपए बताई जाती है। उनकी कार का कलेक्शन भी बहुत शानदार है क्योंकि जिम्मी को कार्स का भी बहुत ज़्यादा शौक है। उनके पास फरारी और रेंज रोवर जैसी बहुत सारी कारें हैं। इसके अलावा उनके पास हार्ले डेविडसन बाइक भी है। जिम्मी शेरगिल चार साल के लंबे ब्रेक के बाद फिल्म इंडस्ट्री में कमबैक कर चुके हैं। उनकी फिल्म शारिक टू रिलीज हो चुकी है और इसके अलावा जिम्मी नेटफ्लिक्स पर चूना नाम की एक वेब सीरीज पर दिखाई देंगे। जिम्मी ने काफी दिलों पर राज किया और जिम्मी अपने फैंस के मामले में भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है क्योंकि उनकी फैन फॉलोइंग आज भी बहुत ज़्यादा है। आपको जिम्मी कैसे लगते हैं हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।